आज हम आप लोगों के समक्ष आए हैं मस्टर्ड शहद के बारे में, क्योंकि आप लोगों को बहुत सारी वीडियो के माध्यम से दिखाया गया, बहुत सारे किसानों के द्वारा उपलब्ध भी करवाया गया ये सरसों का शहद। लेकिन भारत में अभी भी बहुत सारे प्रयासों के बाद भी इस शहद को नकली शहद बताया जा रहा है। लेकिन मैं थोड़ा सा प्रकाश इस शहद के ऊपर डालना चाहता हूँ कि आज जो भारत का जो शहद है, सरसों का जो शहद है, वो विदेशों में बहुत 95 परसेंट तक की जो Supply है वो विदेशों में एक्सपोर्ट किया जा रहा है। क्यों किया जा रहा है ये आप लोग समझ सकते हैं, क्योंकि हम, मैं आप लोगों को सीधा सीधा एक बात बताना चाहता हूँ कि जो भी चीज़ विदेशों में जाती है वो कितनी शुद्ध होगी, क्योंकि विदेश जब पैसा लगाता है किसी चीज़ के ऊपर वैसे ही नहीं लगाता है। हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल सभी टेस्टों के ऊपर खरा उतरा हुआ प्रोडक्ट ही विदेशों में मंगवाया जाता है। और ख़ासकर सरसों का जो शहद है ये खाड़ी देशों में जा जाता है। बहुत जो पैसे में बहुत अमीर देश होते हैं, जो खान पान में बहुत अमीर देश होते हैं, जो अपने स्वास्थ्य के प्रति बहुत सजग होते हैं, वो देश सरसों के शहद को मंगवाते हैं भारत देश से। लेकिन भारत देश में क्या हो रहा है, बहुत सारी एडवर्टाइजमेंट के माध्यम से जो भी कंपनी आप लोगों को परोस रही हैं, कोई भी बड़ा सेलिब्रिटी आप लोगों के समक्ष आकर के दिखाता है कि ये शहद खाना चाहिए, वो ही चीज़ या वो ही प्रोडक्ट हम लोग प्रयोग में लाते हैं, बिना जाने कि उनकी गुणवत्ता क्या है, वो कैसे बनता है, वो ओरिजिनल है या डुप्लीकेट है। तो मैं आप लोगों से सिर्फ एक सवाल पूछना चाहता हूँ, आज तक हम कितने बड़े हो चुके हैं, क्या हमें सिर्फ एक ही बात समझ में आई है कि लाल रंग का शहद होता है? ऐसा नहीं होता है। आप लोगों को बहुत सारी वीडियो आप लोगों को देखने को मिली किसानों की, जिसमें अलग-अलग तरह के बहुत सारे बहुत सारे शहद आप लोगों के समक्ष लाए गए। हर एक किसान ने अपने वीडियो में बहुत फूलों के, कोई अजवाइन का, कोई सरसों का, कोई जामुन का, लीची का, बहुत सारे शहद आप लोगों को दिखाने का काम किया गया। लेकिन मैं ये जानना चाहता हूँ कि जब किसानों के पास एक नॉर्मल से परिवार जो किसान का काम करते हैं, मधुमक्खी पालन का काम करते हैं, उसके पास इतने तरह के शहद, इतने कलर के शहद हो सकते हैं, तो क्या बड़ी-बड़ी कंपनियों के पास भी वो शहद नहीं हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं, अगर वो शुद्धता का काम करते हैं, अगर वो किसानों के द्वारा संभाली गई मधुमक्खियों से, पाली गई मधुमक्खियों से उत्पादित शहद को आप लोगों तक पहुंचाने का काम करते हैं। लेकिन ऐसा नहीं हो जा हो पाता है। वो बहुत सारी मिलावट, सिरप, कॉर्न सिरप, ऐसे सिरप ला करके उसमें मिलाने का काम करते हैं और आप लोगों तक भेजने का काम करते हैं। और हम वो बड़े-बड़े सेलिब्रिटी की एडवर्टाइजमेंट दे करके उसको शुद्ध मान करके अपने बच्चों को खिलाने का काम करते हैं। लेकिन मैं दावा करता हूँ, ऐसा शहद आपके स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ कर रहा होता है, वो आपके स्वास्थ्य को बनाने का काम नहीं कर सकता। जो शहद, जो प्रोडक्ट किसानों से आप लोगों तक पहुँचते हैं, वो 110% प्योरिटी का काम करते हैं।
तो जो मैं आप लोगों को ये बात समझाना चाहता हूँ, क्यों सरसों के शहद की मांग बढ़ गई है। देखिए, लिक्विड शहद में किसी भी तरह की मिलावट की जा सकती है, कोई भी सिरप मिलाया जा सकता है, लेकिन जब बात आती है सरसों के जमने वाले शहद की, इसके अंदर कोई भी चीज़ नहीं मिलाई जा सकती, क्योंकि इसकी गुणवत्ता है कि ये जम जाता है। और विदेशों में जहाँ ठंड होती है वहाँ इसके न्यूट्रिशन जम करके, इसका ग्लूकोज जम करके बिल्कुल सफ़ेद और घी के रंग का जैसा हो जाता है। विदेशी लोग इसको ब्रेड के साथ लगा करके, रोटियों के साथ लगा करके इसको खाने का काम करते हैं। शहद को जब हम अंदर लेते हैं तो बिल्कुल पचा पचाया भोजन होता है और खून में मिलता है, और जिससे एनर्जी मिलती है, चेहरे पर चमक आती है और जो एनर्जी आपके काम में भी आती है। तो आप लोगों को मैं यही हाथ जोड़कर विनती करता हूँ कि जो शहद अपने देश में उत्पादित है, इसको चीनी का घोल नहीं समझे, क्योंकि अगर इस शहद में एक परसेंट भी चीनी या कोई सिरप मिलाया जाता तो इसके अंदर बदबू हो जाती, क्योंकि किसानों के पास ऐसी कोई बड़ी मशीनरी नहीं है, कोई ऐसे केमिकल नहीं है जो वो मिला करके आप लोगों को भ्रमित करने का काम करे। किसान सिर्फ और सिर्फ शुद्धता का काम करता है, वो अपने गुजारे के लिए इस शुद्ध चीज़ को आप लोगों तक पहुंचाता है और जो इससे कमाई आती है उससे अपने परिवार का पालन पोषण करता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा सवाल भी किसान से ही किए जाते हैं, क्या ये शुद्ध है, क्या ये सर्टिफाइड है, किस लैब से टेस्ट है। लेकिन मैं एक बात आपसे फिर से पूछना चाहता हूँ कि जो बड़ी बड़ी कंपनियों के प्रोडक्ट जो शहद आप लोगों तक पहुँच रहे हैं, क्या वो सर्टिफाइड हैं? अगर वो सर्टिफाइड हैं तो वो बार बार टेस्ट करने में फेल क्यों हो जाते हैं? अगर एक ही शहद के सैंपल से वो पूरा लोड चला देते हैं, पूरा साल चला देते हैं, तो वो उनके सैंपल जब किसी एक टीम के द्वारा लिए जाते हैं तो फेल क्यों हो जाते हैं? सिर्फ और सिर्फ किसान का शहद, किसान के प्रोडक्ट उसकी गुणवत्ता के ऊपर खरे उतर सकते हैं, बाकी ऐसी कोई चीज़ नहीं है। जो चीज़ फैक्ट्रियों से आती है वो कैसे शुद्ध हो सकती है? जहाँ से वो उत्पन्न होती है, जहाँ से वो उत्पादित होती है, वहीं से उसकी गुणवत्ता तय होती है। अगर ये 20 लोगों के हाथों से जा कर के मशीनरी से निकल के आएगी तो इसकी गुणवत्ता कहीं ना कहीं आप लोगों को कम मिलेगी। लेकिन जो किसान सीधा उत्पादन करके आप लोगों तक, आपकी मेज़ तक, आपकी रसोई तक शहद को भेजने का काम करते हैं, वो भला कैसे शुद्ध नहीं हो सकता है? वो हंड्रेड परसेंट शुद्ध मिलता है। और जो शहद विदेशों में जाता है, किसानों का कम मार्जिन लेकर के विदेशों में बड़े बड़े डीलर इसका काम करते हैं। तो यही चाहते हैं हम, आप सीधे किसानों से जुड़ें और जो शहद हमारा विदेशों में जा रहा है, विदेशी अपनी एनर्जी बढ़ाने का काम कर रहे हैं, वही शहद आप अपने भारत में यूज करें और अपने लोगों का स्वास्थ्य बनाएं। एक आदमी का अगर स्वास्थ्य खराब होता है तो पूरा परिवार संकट में आ जाता है। तो इसीलिए हम आप लोगों से प्रॉमिस करते हैं कि हम ऐसा कोई भी काम नहीं करेंगे, कोई मिलावट नहीं करेंगे जो चीज़ आपके शरीर को नुकसान पहुंचाए, आपके परिवार को नुकसान पहुंचाए। मैं बस एक बात कहना चाहता हूं कि जो चीज़ हमारी विदेशों में जा रही है, वो लोग हमारी शुद्धता का फ़ायदा उठा रहे हैं। इस चीज़ को भारत में ही रोकने का काम करें और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में इसको घर में प्रयोग करें, बच्चों को खिलाएं, बुजुर्गों को खिलाएं और आपके स्वास्थ्य को समृद्ध बनाएं, सुरक्षित बनाएं आपके जीवन को।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।